Welcome everyone to our YouTube channel. आज के वीडियो में थेवेनिन थ्योरम ये टॉपिक का टेंथ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें स्टडी करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पहले पढ़ेंगे। यहाँ पे एक सर्किट डायग्राम दिया है और इसके लिए क्वेश्चन में लिखा है determine the current through two ohm resistor by Thevenin theorem. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। It means हम इसको भी थ्री स्टेप्स में सॉल्व करेंगे। देखो थेवेनिन थ्योरम का कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको उसको थ्री स्टेप में ही सॉल्व करना होता है। पहला स्टेप क्या होता है सुनो, पहला स्टेप होता है to find the value of V T H यानी थेवेनिन इक्विवेलेंट वोल्टेज। देखो यहां पे फर्स्ट स्टेप आपको लिख के देते हैं। फर्स्ट स्टेप होता है to find the value of V T H यानी Thevenin equivalent voltage. Second step होता है to find the value of Z T H यानी Thevenin equivalent impedance. And third step होता है to draw the Thevenin equivalent circuit, है ना। जो इक्विवेलेंट सर्किट है वो आपको थर्ड स्टेप में ड्रॉ करना होता है और जो कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए कहा है क्वेश्चन में वो आपको थर्ड स्टेप में फाइंड आउट करना होता है। जैसे यहां क्वेश्चन में लिखा है find the current flowing through two ohm resistor. तो देखो सर्किट में टू ओहम रेजिस्टर कहां है, तो ये देखो ये है टू ओहम रेजिस्टर। तो ये टू ओहम रेजिस्टर में से फ्लो होने वाला करंट हमें कौन से स्टेप में मिलेगा, स्टेप थ्री में मिलेगा। हम पहले स्टेप में वी टी एच निकालेंगे, सेकंड स्टेप में ज़ेड टी एच निकालेंगे, फिर दोनों का यूज करके थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करेंगे और फिर ये थर्ड स्टेप में टू ओहम में से फ्लो होने वाला करंट मिल जाएगा और प्रॉब्लम वहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। ध्यान में रखो थेवेनिन थ्योरम का हर प्रॉब्लम आपको यही तीन स्टेप्स के थ्रू आपको सॉल्व करना होता है। और एक बात, यहाँ पे जो पहली दो स्टेप्स हमने लिखी है, ये जो पहली दो स्टेप्स है V T H and Z T H, इनको आप ऊपर नीचे कोई भी आ, कोई भी ऑर्डर में आप सॉल्व करो कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब जरूरी नहीं है कि पहले आपको वी टी एच निकालना है, आप चाहे तो पहले आप ज़ेड टी एच निकाल सकते हैं, बाद में वी टी एच निकाल सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, ओके। तो V T H, Z T H and Thevenin equivalent circuit, ये आज के वीडियो में ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम स्टेप्स का यूज करेंगे। तो चलो सबसे पहले सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम सॉल्व करते हैं that is first step Thevenin equivalent voltage यानी वी टी एच। तो चलो हम यहां पे लिखते हैं step number one Thevenin equivalent voltage. तो ये हमने यहां लिखा है step one calculation of V T H यानी थेवेनिन इक्विवेलेंट वोल्टेज हमें फाइंड आउट करना है। तो वी टी एच फाइंड आउट करने के लिए रूल क्या है पहले वो सुनो। वी टी एच जो है वो आपको किसके अक्रॉस निकालना है, वी टी एच यानी क्या है वोल्टेज। तो यहां पे आपको वोल्टेज किसके अक्रॉस निकालना है, तो आपको क्वेश्चन में जो कहा है फाइंड आउट करने के लिए, क्वेश्चन में कहा है find the current flowing through two ohm resistor. तो आपको क्या करना है, जो टू ओहम रेजिस्टर के अक्रॉस करंट फाइंड आउट करने को बोला है वो टू ओहम रेजिस्टर को आपको वहां से निकालना है, मतलब वहां से रिमूव करना है और उसके टर्मिनल्स को ओपन करना है और वो ओपन टर्मिनल्स के बीच में आपको वी टी एच फाइंड out करना है पूरे सर्किट का। इसका क्या मतलब है देखो आपको बताते हैं। जैसे और एक नया सर्किट यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा वो तो तय है। तो ये देखो ये सर्किट हमने यहाँ पे फिर से ड्रॉ कर लिया है, ये सर्किट हमने यहाँ पे जो ड्रॉ किया है, इसमें हम क्या करेंगे, इसमें ये टू ओहम ये जो टू ओहम रेजिस्टर है इसको हम यहां से हटा देंगे, ठीक है। और ये सर्किट में टू ओहम रेजिस्टर हटा के ये टू ओहम रेजिस्टर जो दो टर्मिनल के अक्रॉस था, वो दो टर्मिनल के अक्रॉस, ये देखो यहां पे और यहां पे इसके बीच में देखो ये दो एंड्स के बीच में टू ओहम का रेजिस्टर था, है ना। तो इसको कहो एंड ए और इसको कहो एंड बी। आपको क्या करना है, यही दो टर्मिनल्स ए बी के अक्रॉस वीटीएच फाइंड आउट करना है। ये हमने दोनों एंड्स को ओपन किए और यहां पे ये दोनों ओपन टर्मिनल्स ए बी के अक्रॉस अब हमें वीटीएच फाइंड आउट करना है, ठीक है। बाकी पूरा सर्किट एज it is रहेगा। अब ये ए बी के अक्रॉस अगर आपको वीटीएच फाइंड आउट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखो ये ए से लेके बी तक यहाँ पे ब्रांचेस क्या है जरा चेक करो। ये देखो ए से लेके बी तक यहाँ पे ये रजिस्टर है, ये बैटरी के अक्रॉस का वोल्टेज है यहाँ पे, और इधर एक रजिस्टर है। तो अगर आपको वीटीएच फाइंड आउट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये ए से लेके बी तक ये जो भी एलिमेंट्स है इनके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप आपको जस्ट ऐड करना पड़ेगा। मतलब ये सभी के अक्रॉस का वोल्टेज ऐड करना है वीटीएच फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। इसके अक्रॉस का वोल्टेज, ये जो थर्टी ओम है इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस इसके अक्रॉस का वोल्टेज, तीनों के अक्रॉस का वोल्टेज का अगर आप प्लस करोगे तो आपको टोटल वोल्टेज अक्रॉस एबी यानी ही वीटीएच मिल जाएगा। ये लूप में ये देखो, ये लूप में हमने करंट क्लॉकवाइज ले लिए, ये लूप का करंट भी यहाँ पे क्लॉकवाइज ले लो और ये लूप का करंट भी यहाँ पे क्लॉकवाइज ले लो। तो हमें क्या करना है, अगर यहाँ पे वीटीएच फाइंड आउट करना है अक्रॉस एबी तो ये एलिमेंट थर्टी ओहम इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस ये एलिमेंट इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस ये एलिमेंट इसके अक्रॉस का वोल्टेज, तीनों वोल्टेज को हम ऐड करेंगे तब जाके हमें वीटीएच मिलेगा, कंफर्म है, ठीक है। तो अगर आपको ये एलिमेंट्स के अक्रॉस का वोल्टेज ऐड करना है तो ये एलिमेंट्स में से अब ये थर्टी ओहम में से फ्लो होने वाला करंट आपको पता है क्या? नहीं। तो हम क्या करेंगे, पहले ये थर्टी ओहम में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करेंगे। एक बार थर्टी में से फ्लो होने वाला करंट मिल गया तो उसका यूज कर, करके इसके अक्रॉस का वोल्टेज हम निकाल सकते हैं। उसी तरह से ये थर्टी ओहम के अक्रॉस का वोल्टेज निकालने के लिए इसमें से फ्लो होने वाला करंट निकालो, फिर हम इसके अक्रॉस का वोल्टेज निकाल सकते हैं। फिर हम सभी वोल्टेज को ऐड करेंगे तो हमें वीटीएच मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमने तीनों लूप में करंट का डायरेक्शन यहाँ पे दिए हैं, सभी को नाम दे दो। तो ये लूप में करंट बोलो I one, ये लूप में करंट हम कहेंगे आई टू और ये लूप का करंट हम यहाँ कहेंगे I three, इसको हम कहेंगे I three, ठीक है। I one, I two, I three. और ये हमने क्लॉकवाइज दिए हैं। ये क्लॉकवाइज देना कंपलसरी नहीं है, आप चाहे तो लूप में करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज दिए तो भी चलता है। सभी या तो क्लॉकवाइज दो, सभी या तो एंटी क्लॉकवाइज दो, या किसी को क्लॉकवाइज दो किसी को एंटी क्लॉकवाइज दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
फाइनल सॉल्यूशन एक ही आता है। या तो आप बैटरी के साइन को देख के भी आप प्लस माइनस आप डायरेक्शन तय कर सकते हैं। जैसे ये लूप में जो बैटरी है उसका प्लस ऊपर है माइनस नीचे है, तो आप वो plus to minus current show कर सकते हैं। यहाँ पे प्लस ऊपर है माइनस नीचे है तो आप यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज शो कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप चाहे तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। बोलने का मतलब यह है कि लूप का करंट का डायरेक्शन क्या देना है वो चॉइस आपकी है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आपको केवीएल का रूल प्रॉपरली अप्लाई करना है, क्योंकि ऑब्वियसली अब हमने यहाँ पे loop current loop current show की है तो यहाँ पे हमें केवीएल अप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो ऐसे में आपको आपका केवीएल का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। केवीएल यानी किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, यानी ही मेश एनालिसिस, आपको अप्लाई करते आना चाहिए केवीएल और उसकी इक्वेशंस तैयार करते आना चाहिए। इसके पहले ऑलरेडी हमने केवीएल के नंबर ऑफ वीडियोस आपको दिए थे, वो वीडियोस से आप केवीएल की स्टडी करो, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और हमने अलग अलग प्रॉब्लम में आपको हर तरह से बताए थे कि क्लॉकवाइज लो या एंटी क्लॉकवाइज लो, हर तरह से हमने सॉल्व करके दिए थे, तो वहां से आप वो स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि थेवेनिन थ्योरम के प्रॉब्लम्स बिना केवीएल के सॉल्व ही नहीं होते, हमें केवीएल अप्लाई करना पड़ता ही है। अभी देखो जैसे यहाँ पे हमें थर्टी ओहम में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना है, मतलब I to find out करना है तो केवीएल लगाना पड़ेगा। यहाँ पे I three find out करना है तो केवीएल लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो फाइनली चलो अप्लाई करते हैं K V L in loop one, loop two and loop three. आप कहेंगे लूप वन में केवीएल अप्लाई क्यों कर रहे हैं, हमें I one तो नहीं चाहिए, हमें तो आई टू चाहिए। लेकिन अगर आप प्रॉपरली चेक करेंगे तो देखो दोनों लूप जो है वो कनेक्टेड है, दोनों लूप में कॉमन ब्रांच है सेवेंटी फाइव ओहम। तो ये अगर आपको आई टू निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये दोनों लूप में केवीएल अप्लाई करके दो इक्वेशंस तैयार करना पड़ेगा। फिर वो दोनों इक्वेशंस को फिर आप चाहे तो क्रैमर्स रूल से सॉल्व करो या साइमल्टेनियसली सॉल्व करो, आपको I one I to मिल जाएगा। उसमें से आई टू हमें बड़ा काम का है, ठीक है। आई टू का यूज करके ही हम ये थर्टी के अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करने वाले हैं, और इधर के लूप में तो अलग से केवीएल अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो हम यहां पे अप्लाई करेंगे केवीएल इन लूप वन। सबसे पहले apply K V L, apply K V L in loop one. Loop one में केवीएल अप्लाई करेंगे तो देखो लूप वन में कि, आ, कितने एलिमेंट्स हैं। तो लूप वन में यहाँ पे थ्री एलिमेंट्स है, लूप वन में थ्री एलिमेंट्स है, seventy five volt, fifteen ohm and seventy five ohm. तो ये थ्री एलिमेंट्स का यहाँ पे इक्वेशन बनेगा, ठीक है। तो ये जो बैटरी है इसका प्लस ऊपर है माइनस नीचे है, है ना। तो ये चेक करो, ये जो लूप वन का करंट I one है ये बैटरी में कौन से साइड से एंटर कर रहा है, पॉजिटिव साइड से या निगेटिव साइड से। तो अगर आप हम यहाँ प्रॉपरली अगर चेक करें तो ये लूप वन का करंट क्लॉकवाइज है और ये बैटरी में इधर से एंटर कर रहा है। देखो ये करंट लूप वन में, ये बैटरी में इधर से एंटर कर रहा है, मतलब ये निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है। मतलब ये निगेटिव साइड से अगर एंटर कर रहा है तो इसका वैल्यू जो है हम लिखते समय निगेटिव में लिखेंगे, ठीक है। तो हम यहां लिख लेंगे निगेटिव में, that is minus seventy five, ठीक है। बैटरी में करंट निगेटिव साइड से एंटर कर रहा था इसलिए बैटरी का वोल्टेज का वैल्यू निगेटिव में लिखे। बाकी सभी एलिमेंट्स प्लस में आएंगे, फिफ्टीन प्लस में आएगा, सेवेंटी फाइव भी प्लस में आएगा। इसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप यहां पे ऐड करो और इसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप भी यहां पे ऐड करो। तो हम यहां लिख लेंगे plus fifteen into I one, ठीक है, और plus seventy five into I one minus I two, क्योंकि सेवेंटी फाइव कॉमन ब्रांच है तो उसमें दोनों करंट फ्लो हो गए, I one minus I two. देखो इसके लिए हमने क्या कहा था आपको, केवीएल, आपका केवीएल का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो ऐसी इक्वेशंस, अगर आपका केवीएल का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो ऐसी इक्वेशंस आपको जल्दी समझ में आना चाहिए। ज़्यादा हमें यहाँ पे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए फिलहाल, क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर हमने वीडियोस बनाए थे। तो अभी हम जल्दी जल्दी यहाँ पे लिख लेते हैं। अगर हम इसको अभी फिर से एक्सप्लेन करने बैठेंगे तो हम केवीएल में चले जाएंगे और थेवेनिन का ये प्रॉब्लम रह जाएगा, ठीक है। तो फिर भी हमने बहुत यहाँ पे बता दिया आपको। तो ये देखो, ये हमने केवीएल अप्लाई किए लूप वन में, तो ऐसा इक्वेशन मिला। इसको सॉल्व करो थोड़ा सा, तो ये फिफ्टीन I one और सेवेंटी फाइव I one, तो ये हो जाएगा नाइन्टी ऑफ I one, ठीक है, minus of seventy five I two is equal to, ये सेवेंटी फाइव उधर शिफ्ट हो जाएगा तो सेवेंटी फाइव। तो ये देखो हमने यहाँ पे लूप वन में केवीएल अप्लाई किए तो हमें एक ऐसा इक्वेशन मिला। ये इक्वेशन को नाम नंबर दे दो इक्वेशन नंबर वन, क्योंकि इसमें दो अननोन है, I one I to, ठीक है। लूप वन में केवीएल अप्लाई हो गया। बिल्कुल इसी तरह से आप लूप टू में अप्लाई करो केवीएल। देखो ये लूप टू है, ऐसा जो ट्रायंगल है ना, इसमें भी थ्री एलिमेंट्स है, ये बैटरी, ये ओहम, ये रेजिस्टर और ये रेजिस्टर। तो इसमें हम यहाँ पे केवीएल अप्लाई करेंगे, तो हम यहाँ लिख लेंगे apply K V L in loop two, ठीक है। तो देखो लूप टू में केवीएल अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, apply K V L in loop two. तो लूप टू में एलिमेंट्स जो है, ये देखो बैटरी से स्टार्ट करते हैं। चेक करो बस कि बैटरी में आई टू करंट जो है वो कौन से साइड से एंटर कर रहा है, पॉजिटिव साइड से या निगेटिव साइड से। ये बैटरी का प्लस ऊपर है और माइनस नीचे है, ठीक है ना। तो प्लस ऊपर माइनस नीचे, अगर हम चेक करेंगे कि बैटरी में करंट कहां से एंटर कर रहा है, तो ये जो करंट I to है ये बैटरी में ऊपर से एंटर कर रहा है। देखो ऐसा क्लॉकवाइज है ना, ऐसा ऐसा क्लॉकवाइज है, तो ये ऐसा पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है। अगर ये पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है तो बैटरी का वोल्टेज का वैल्यू जो है वो पॉजिटिव में लिखो, यानी पैंतालीस जो है वो हम प्लस में लिखेंगे, ठीक है। ये बिल्कुल सिंपल सा रूल है। तो ये हम लिख लेंगे यहाँ पे प्लस में पैंतालीस, ठीक है। अगर आपने इसका उल्टा रूल यूज किए तो भी चलता है, ठीक है। हमने जो रूल यूज किए आप यही रूल से सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। केवीएल के प्रॉब्लम सॉल्व करने के दो तीन अलग अलग मेथड है। मेथड कोई भी हो, आंसर एक ही आता है, ठीक है। जैसे हमने बैटरी में निगेटिव साइड से एंटर कर रहे हैं तो बैटरी का वैल्यू जो है वो हमने निगेटिव में लिए। आप चाहे तो इसका उल्टा रूल, मतलब निगेटिव साइड से एंटर करने पर पॉजिटिव वैल्यू भी ले सकते हैं, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको इक्वेशन में भी थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़ते हैं, लेकिन फाइनल जो आंसर है वो एक ही आएगा, ठीक है। तो ध्यान में कोई भी एक मेथड फॉलो करो, अलग अलग मेथड फॉलो मत करो। हम आपको वैसे हर वीडियो में ये बात बता रहे हैं कि अलग अलग मेथड होती है, क्योंकि हमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कमेंट करके पूछते हैं कि सर हमारे कॉलेज में ये मेथड बताया, आपने ये बताया, इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको जो मेथड फॉलो करने के लिए कह रहे हैं आप वो मेथड फॉलो करो और उसकी प्रैक्टिस करो, वेराइटी ऑफ प्रॉब्लम सॉल्व करो, तो आपको केवीएल के प्रॉब्लम्स ईजी लगेंगे।
तो ये हमने यहाँ पे लूप टू में केवीएल अप्लाई कर रहे हैं, फोर्टी फाइव वोल्ट हमने ले लिए और अब इसके बाद ये सेवेंटी फाइव और थर्टी प्लस में ही आएंगे। तो seventy five plus seventy five और सेवेंटी फाइव में से फ्लो होने वाला करंट हो जाएगा I two minus I one, क्योंकि सेवेंटी फाइव कॉमन ब्रांच है तो दोनों करंट फ्लो होंगे। लूप टू के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो लूप टू का करंट बड़ा है इसलिए I two minus I one. उसके बाद थर्टी, तो हम यहाँ लिख लेंगे plus thirty into I two equal to zero. अब यहाँ पे इसको सॉल्व करो, देखो यहाँ पे सेकंड इक्वेशन मिलेंगी, तो इक्वेशन यहाँ पे बनेंगी minus seventy five I one. थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं तो ये इक्वेशन बनेगा minus of seventy five I one, ठीक है, और ये सेवेंटी फाइव I to और थर्टी I to, तो ये हो जाएगा one zero five I two. So plus one zero five of I two is equal to ये फोर्टी फाइव उधर जाएगा तो माइनस फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो ये देखो ये सेकंड साइमल्टेनियस इक्वेशन हमें यहाँ पे मिल चुके हैं, इसको इक्वेशन हम इक्वेशन नंबर टू दे देंगे। तो ये दोनों इक्वेशंस आप देख सकते हैं, इक्वेशन नंबर वन में दो अननोन है I one I two, equation number two में भी दो अननोन है I one I to, ठीक है। और अब ये दोनों को हमें सॉल्व करना है। अब ये दोनों को सॉल्व करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप कैलकुलेटर का यूज करो या तो आप इसको क्रैमर्स रूल से सॉल्व करो। कैलकुलेटर में भी आप सॉल्व करके directly I one I two निकाल सकते हैं, या तो क्रैमर्स रूल से अगर सॉल्व करना है तो क्रैमर्स रूल से भी I one I to मिलता है। चलो हम एक काम करते हैं, क्रैमर्स रूल अप्लाई कर लेते हैं। इसके पहले के काफी सारे वीडियोज में हमने कैलकुलेटर से साइमल्टेनियसली जल्दी से सॉल्व किए। चलो यहाँ क्रैमर्स रूल से सॉल्व करते हैं। अगर आपको क्रैमर्स रूल से सॉल्व करना है तो फिर आपको पता है कि यहाँ पे ये दोनों इक्वेशंस को मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करना पड़ेगा, फिर वहां पे हमें डेल्टा वन डेल्टा टू वगैरह निकाल के हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। हमें वैसे I one I to में से सिर्फ आई टू का वैल्यू चाहिए, I one का वैल्यू की हमें जरूरत नहीं है, सिर्फ हमें आई टू चाहिए। तो चलो हम इसको ये दोनों इक्वेशंस को मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करेंगे। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे now equation one and two in matrix form. हमें उसको दोनों को मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करना है। तो देखो मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करने पर आपको तीन मैट्रिक्स तैयार करना है। पहला रहेगा कोएफिशिएंट मैट्रिक्स, दूसरा रहेगा अननोन मैट्रिक्स और तीसरा रहेगा कांस्टेंट मैट्रिक्स, ठीक है। तो कोएफिशिएंट मैट्रिक्स में आपको दोनों इक्वेशन के कोएफिशिएंट्स पुट करना है। पहले इक्वेशन में I one का कोएफिशिएंट है नाइन्टी, दूसरा और आई टू का है माइनस सेवेंटी फाइव, और यहाँ पे दूसरे इक्वेशन में पहला कोएफिशिएंट है माइनस सेवेंटी फाइव, दूसरा है वन जीरो फाइव। यहाँ लिख लो I one और यहाँ लिख लो unknown I one I two हमने लिखे। इक्वेशन नंबर वन में राइट हैंड साइड में है सेवेंटी फाइव और इक्वेशन नंबर टू में राइट हैंड साइड में है माइनस फोर्टी फाइव। तो इस तरह से हमने दोनों इक्वेशंस को यहाँ मैट्रिक्स फॉर्म में पुट कर लिया है। अब यहाँ पे ये जो आ, तीन मैट्रिक्स है, ये तीन मैट्रिक्स में हमें आई टू का यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो अगर आपको आई टू फाइंड आउट करना है तो क्रैमर्स रूल का यूज करके यहाँ पे डेल्टा टू बाय डेल्टा हमें करना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ लिख लेंगे, सो now I to का फार्मूला हम यहाँ लिख लेंगे डेल्टा टू बाय डेल्टा, ठीक है। तो डेल्टा मतलब क्या है और डेल्टा टू मतलब क्या है वो यहाँ पे देखो हम बताते हैं। डेल्टा टू बाय डेल्टा करना है तो देखो डेल्टा टू न्यूमरेटर में आएगा और डेल्टा डिनोमिनेटर में आएगा।
डेल्टा मतलब क्या रहेगा पहले वो समझ लो। तो ये जो पहला कोएफिशिएंट मैट्रिक्स है जो यहाँ पे मैट्रिक्स फॉर्म में है, इसको हमें यहाँ डिटर्मिनेंट में लिखना है। देखो हम यहाँ लिख के बताते हैं, ये ninety then minus seventy five then minus seventy five and one zero five. हमने क्या किए, ये कोएफिशिएंट मैट्रिक्स के एलिमेंट्स डिटर्मिनेंट में लिख दिए, तो इसी को बोलते हैं डेल्टा, ठीक है ना। ये है डेल्टा। और डेल्टा टू क्या है, डेल्टा टू आपको जो तैयार करना है उसको, उसमें आपको क्या करना है, यही एलिमेंट्स आपको यहां लिखना है, लेकिन सेकंड कॉलम को रिप्लेस करना है बाय कांस्टेंट मैट्रिक्स। ये जो सेकंड कॉलम है ना, सेकंड कॉलम की जगह कांस्टेंट मैट्रिक्स के एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट कॉलम जो है वो एज it is रहेगा ninety and minus seventy five. ये देखो, ये जो फर्स्ट कॉलम है, फर्स्ट कॉलम जो है नाइंटी और माइनस सेवेंटी फाइव वो एज it is आया है, लेकिन सेकंड कॉलम में हमें अब कांस्टेंट मैट्रिक्स के एलिमेंट्स पुट करना है जो कि है seventy five and minus of forty five. तो ये देखिए हमने यहाँ पे डेल्टा टू बाय डेल्टा कर रहे हैं इस तरह से, ठीक है। सेकंड कॉलम को रिप्लेस किया है बाय कांस्टेंट मैट्रिक्स। और अब ये डिटर्मिनेंट को सॉल्व करो। डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना सिंपल है, यहाँ पे न्यूमरेटर में ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, डिनोमिनेटर में भी करो, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, that is ninety into forty five minus यहाँ रखो और ये plus seventy five into seventy five, ये हो गया न्यूमरेटर में। डिनोमिनेटर में क्या आएगा, डिनोमिनेटर में आएगा ninety into one zero five, ठीक है, और ये minus seventy five into seventy five, ठीक है, इस तरह से। और ये पूरा कैलकुलेशन जब आप करोगे तो आप कैलकुलेटर का यूज कर सकते हैं, तो इसका आंसर आएगा zero point four one one seven, zero point four one one seven six ampere. तो ये देखिए, ये हमने डेल्टा टू बाय डेल्टा का यूज करके हमने आई टू फाइंड आउट करे हैं, ठीक है। ये आई टू है। आप चाहे तो अगर आपको I one निकालना है, अगर आपको I one निकालना है तो फिर आपको यहाँ पे डेल्टा वन बाय डेल्टा करना पड़ेगा, ठीक है। आपको क्या निकालना है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। हमें यहाँ पे I one की जरूरत नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे I one नहीं निकाले, हमें आई टू चाहिए था तो हमने आई टू निकाल लिए डेल्टा टू बाय डेल्टा करके zero point four one one seven six. अगर आप यही दोनों इक्वेशन साइमल्टेनियसली सॉल्व करोगे तो कैलकुलेटर में साइमल्टेनियसली एक झटके में सॉल्व हो जाते हैं। बस आपको सभी के कोएफिशिएंट कॉन्स्टेंट्स वगैरह पुट करना है तो एक झटके में आपको आंसर आएगा। वहां पे आपको दोनों कैलकुलेटर में सॉल्व करोगे तो I one भी मिल जाएगा, आई टू भी मिल जाएगा, लेकिन हमें सिर्फ आई टू चाहिए तो हमने आई टू क्रैमर्स रूल से निकाल लिए। अगर आपको आपके कॉलेज में अगर आपके कॉलेज में क्रैमर्स रूल फॉलो करने के लिए कह रहे हैं तो आपको क्रैमर्स रूल से सॉल्व करना चाहिए ऐसे। अगर आपके कॉलेज में कह रहे हैं कि कैलकुलेटर से सॉल्व करो तो आप कैलकुलेटर से सॉल्व करो एग्जाम में, या अगर आपके कॉलेज में अगर वो कह रहे हैं कि आप इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करो या एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो तो वो भी हो सकता है। जैसे आपने टेंथ स्टैंडर्ड या इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जो किए होंगे दो साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए सब्स्टिट्यूशन मेथड या एलिमिनेशन मेथड का यूज किए होंगे, आप चाहे तो उसका भी यूज कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके थ्रू भी सेम आंसर आता है, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ पे क्रैमर्स रूल इसीलिए यूज किए हैं कि नंबर ऑफ इंजीनियरिंग कॉलेज या डिप्लोमा में जहां पे ये सिलेबस आता है वहां पे क्रैमर्स रूल फॉलो करते हैं, इसलिए हमने भी क्रैमर्स रूल से सॉल्व किए। तो यहाँ पे इस तरह से हमें क्या मिल गया, हमें यहाँ पे आई टू मिल गया। आई टू यानी क्या है, आई टू यानी हमें वो करंट मिल गया। देखो यहाँ पे बताते हैं, आई टू, हमें जो आई टू मिला है वो हमें कितना इंपॉर्टेंट है, यस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आई टू का यूज करके ही ये थर्टी ओहम में से फ्लो होने वाला करंट हम फाइंड आउट करने वाले हैं। ये जो थर्टी ओहम का रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस का वोल्टेज फाइंड आउट करने के लिए इसमें से फ्लो होने वाला करंट चाहिए था, तो करंट I to हमें मिल चुका है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम ये जो रेजिस्टर है थर्टी ओहम, अब हमें इसके अक्रॉस का वोल्टेज भी फाइंड आउट करना है और उसके लिए I three चाहिए। तो अगर आपको यहाँ पे I three चाहिए तो चलो ये लूप थ्री में केवीएल अप्लाई करेंगे। So now apply K V L in loop three, ये जल्दी सॉल्व हो जाएगा, तो हम यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं ये जल्दी से यहाँ पे इतने जगह में जहां तक हो सकता है। तो हम यहाँ लिख लेंगे, so now apply K V L, now apply K V L in loop three. Loop three में हमें केवीएल अप्लाई करना है। Now apply K V L in loop three. तो लूप थ्री में कितने एलिमेंट्स है चेक करो। लूप थ्री में यहाँ पे थ्री एलिमेंट्स है, देखो वन टू थ्री, ठीक है ना। और लूप थ्री में हमने ऑलरेडी करंट का डायरेक्शन यहाँ पे ऐसा क्लॉकवाइज लिया है, क्लॉकवाइज। आप चाहे तो बैटरी को देख के इसको एंटी क्लॉकवाइज अगर आपको लेना है तो आप एंटी क्लॉकवाइज भी ले सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज लेने से डिफरेंस बस एक ही यहाँ पे हो जाएगा कि साइन का डिफरेंस आ सकता है, है ना, कभी कोई प्लस में कभी कोई माइनस में, लेकिन उससे कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ता क्योंकि एट the last हमें जो वीटीएच फाइंड आउट करना है वो वीटीएच सेम आता है, ठीक है। चलो आपको सॉल्व करके बताते हैं। तो यहाँ पे लूप थ्री में I three flow हो रहा है। अब ये I three जो है वो बैटरी में, ये बैटरी है, ये बैटरी का प्लस ऊपर है माइनस नीचे है, है ना। तो बैटरी में कौन से साइड से एंटर कर रहा है चेक करो। तो ये जो I three है वो बैटरी में इधर ऊपर से एंटर कर रहा है ऐसे, मतलब ये पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, ऐसे पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है। तो इसका वैल्यू हम लिखते समय इक्वेशन में पॉजिटिव में लिखेंगे, सो प्लस में फोर्टी, ठीक है। और बाकी एलिमेंट्स तो प्लस में ही रहेंगे। थर्टी में से फ्लो होने वाला I three और ये थर्टी में से भी फ्लो होने वाला I three, ठीक है ना। So plus thirty of I three again plus thirty of I three equal to zero, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे I three मिल जाएगा, तो ये हो जाएगा sixty of I three is equal to minus of forty. तो therefore I three is equal to हो जाएगा माइनस फोर्टी बाई सिक्सटी यानी two by three, so minus zero point six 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 ampere. तो ये देखो फाइनली हमने क्या फाइंड आउट किए, फाइनली हमने लूप थ्री का current I three find out कर लिए और ये I three आया है minus zero point six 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 ampere. देखो माइनस में आया है तो माइनस हटाने की जरूरत नहीं है, यहाँ डायरेक्शन चेंज करने की जरूरत नहीं है, आप एज it is लेके सॉल्व करना। और माइनस में आया है ना तो आगे चल के जहां कहीं पे भी हमें I three का वैल्यू पुट करना हो ना तो माइनस के साथ पुट करना, माइनस को छोड़ना नहीं। अगर आपने माइनस को छोड़ दिए तो आंसर रॉन्ग आएगा। माइनस में आंसर आया है तो आगे चल के इसका वैल्यू हर जगह माइनस में ही पुट करना, ठीक है। अभी ये माइनस में क्यों आया, क्योंकि हमने क्लॉकवाइज लिए। अगर हमने एंटी क्लॉकवाइज लिए होते तो प्लस में आया रहता, ठीक है। तो अगर कोई स्टूडेंट एग्जाम में अगर कोई स्टूडेंट एग्जाम में क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करेगा तो ये आएगा, और अगर कोई स्टूडेंट एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करेगा तो यही आंसर पॉजिटिव में आएगा। उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों में फुल मार्क्स मिल जाएंगे। दोनों के थ्रू जो वी टी एच मिलने वाला है ना वो सेम ही मिलने वाला है, ठीक है। आप चाहे तो पॉजिटिव लेके वी टी एच फाइंड out करो या निगेटिव लेके वी टी एच फाइंड out करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइनल आंसर वी टी एच का सेम आता, आप चाहे तो सॉल्व करके देख लो। तो चलो अब फाइनली वी टी एच निकालते हैं, जो फाइंड आउट करने के लिए हम ये स्टेप पूरा सॉल्व कर रहे हैं। So now V T H, so V T H find out करने के लिए हमने आपको क्या कहा, स्टार्टिंग में कहा था ना वी टी एच के लिए आपको क्या क्या करना है। तो वी टी एच के लिए आपको ये थर्टी ओम के अक्रॉस का वोल्टेज, ये पैंतालीस के अक्रॉस का वोल्टेज और ये थर्टी के अक्रॉस का वोल्टेज, मतलब ये तीनों एलिमेंट के अक्रॉस का वोल्टेज आपको आपको क्या करना है, प्लस करना है। लेकिन यहाँ पे आपको डायरेक्शन के अकॉर्डिंग चलना है। देखो आपको ए बी के अक्रॉस फाइंड आउट कर रहे हैं ना, तो ए ए टू बी चलो। तो अगर आप ए टू बी चलेंगे ऐसा, देखो ए टू बी आप ऐसा चलेंगे तो देखो हम यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट देखो क्या है, ए टू बी जब हम जाएंगे ए से लेके बी तक, तो अब ये जो ब्रांच है ये ब्रांच में आई टू ऐसा डाउनवर्ड फ्लो हो रहा है। ये देखो आई टू ऐसा डाउनवर्ड जा रहा है, है ना, ये ब्रांच में, क्योंकि ये लूप में हमने आई टू लिया है ना, तो ये ब्रांच में से आई टू ऐसा नीचे जा रहा है ऐसा, ठीक है, ऐसा डाउनवर्ड जा रहा है, इस तरह से आई टू फ्लो हो रहा है, ठीक है। और आप भी आप भी ए से लेके ऐसा नीचे जा रहे हैं और आई टू भी ऐसा नीचे जा रहा है, मतलब इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस में आएगा, इसके अक्रॉस का वोल्टेज प्लस में आएगा क्योंकि आप पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहे हैं। लेकिन जब आप यहां पे जा रहे हैं, देखो यहां से जब आप जा रहे हैं तो I three ऐसा क्लॉकवाइज है, I three ऐसा क्लॉकवाइज है, मतलब यहां से आप ऊपर जा रहे हैं, है ना, और I three भी ऊपर जा रहा है, है ना। ये देखिए इस तरह से आप ए टू बी है ना, आपको ए बी के अक्रॉस का voltage V T H find out करना है, मतलब ए टू बी जा रहे हैं, ए से लेके बी की तरफ ऐसा, इस तरह से, ठीक है ना। तो यहां पे करंट जो डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है आप भी वही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो इसका वोल्टेज प्लस में, इसका भी वोल्टेज प्लस में और इसका भी वोल्टेज प्लस में, क्योंकि करंट I three ऊपर जा रहा है और आप भी ऊपर जा रहे हैं, ठीक है ना। तो आप ऐसे जा रहे हैं, करंट जो डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है आप भी उसी डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं, मतलब तीनों के अक्रॉस का वोल्टेज जो है वो प्लस होगा, इसके अक्रॉस का प्लस, इसके अक्रॉस का भी प्लस और इसके अक्रॉस का भी प्लस, ठीक है ना। तो प्लस प्लस प्लस, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखो ध्यान से देखो, अब हम यहाँ क्या लिखने वाले हैं। सो थर्टी ऑफ I to, ठीक है, plus forty five plus thirty of I three. देखो इसको इधर कर लेते हैं, काफी ज्यादा उधर चला गया वो। ये देखो ये जो लिखा है ना ये काफी इंपॉर्टेंट लिखा है हमने, ये इसके तरफ आप ध्यान दो। Thirty of I two plus forty five plus thirty of I three. अब ये तो हमने लिख लिया, अब यहाँ पे वैल्यूज पुटअप करते समय गलती नहीं करना। तो देखो वैल्यूज पुटअप करेंगे तो ऐसा thirty of I two, I two यानी क्या है, आई टू यानी जो हमने फाइंड आउट किए थे थोड़ी देर पहले, आई टू कहाँ गया, ये देखो हमने क्रैमर्स रूल से सॉल्व किए थे zero point four one one seven six, है ना। तो यहीं पे हम लिख लेते हैं Zero point four one one seven six plus forty five, ठीक है ना। और एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा इधर ले लेते हैं नीचे, यहाँ पे इधर सॉल्व करते हैं, ठीक है, ताकि ये अच्छे से सॉल्व हो सके। तो हम यहाँ लिख लेंगे plus thirty of I two, I two यानी zero point four one one seven six plus forty five plus thirty of I three. I three की वैल्यू निगेटिव में है तो निगेटिव पुट करो। हमने आपको कहा था I three का वैल्यू निगेटिव में आया था तो निगेटिव के साथ पुट करना हर जगह आगे चल के, है ना। तो I three का वैल्यू निगेटिव में आया था तो हमने उसको निगेटिव में ही पुट किया है। यही सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां पे गलती होती है, गलती यहां पे क्या होती है पता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, I three का वैल्यू यहां पुट करते समय यहां पॉजिटिव में लिख लेते हैं। नहीं, अगर आपने यहां पॉजिटिव में लिखेंगे ना आपका पूरा आंसर रॉन्ग हो जाएगा। ऐसा मत करना, बस इसको अब सॉल्व करो। सो वी टी एच देखो क्या आता है। लेकिन एक और बात आपको बताएंगे कि जो लोग एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व कर रहे हैं उनको क्या करना है वो भी बताते हैं। एक मिनट, यहां पे पहले इसको सॉल्व करने दो। Thirty into zero point four one one seven six plus forty five और minus thirty into zero point six six six, तो ये आया है thirty seven point three seven, thirty seven point three seven two eight volt, ठीक है। ये हमने V T H find out कर लिए, पहला स्टेप यहां पे कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब जो स्टूडेंट यहां पे एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व कर रहे हैं उनका यहां पे क्या चेंज होगा, देखो उनके कैलकुलेशन में क्या क्या चेंजेस होंगे, ये समझना बहुत जरूरी है अब, क्योंकि अब गलती हो सकती है अगर आपने चेंज की तरफ अगर आपने ध्यान नहीं दिए तो। देखो जरा यहां आप ध्यान दो, ये जो सर्किट है पहला कैलकुलेशन ऑफ वी टी एच जहां से हमने स्टार्ट किए थे, तो इसको अगर आप समझे, अगर आपने यहां लूप का करंट, थर्ड लूप में करंट अगर आपने एंटी क्लॉकवाइज लिए, अगर आपने करंट एंटी क्लॉकवाइज लिए मतलब ये कैसा होगा, देखो दूसरे कलर से बताते हैं आपको, ये देखो एंटी क्लॉकवाइज लिए मतलब ये ऐसा हो जाएगा, ऐसा इस तरह से, है ना, ये ऐसा होगा इस तरह से, I three ऐसा एंटी क्लॉकवाइज। तो जब आपने I three अगर आप ऐसा एंटी क्लॉकवाइज लेंगे तो जो ये वी टी एच का जो स्टेप है ना इसमें थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। वी टी एच में हमने क्या लिखे हैं पहले, ये भी प्लस, ये भी प्लस, ये भी plus, thirty I two, forty five plus thirty I three, तीनों प्लस में क्यों लिखे, क्योंकि जो डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा था आप भी उसी डायरेक्शन में जा रहे थे। लेकिन अगर आप यहां पे एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करोगे ना, एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करोगे तो आपको थोड़ा सा यहां पे चेंज करना है, वो यहां पे ये देखो ये ऐसा लिखना है, V T H equal to thirty of I two plus of forty five minus thirty of I three, ऐसा लिखना है। ऐसा लेके आप सॉल्व करोगे ना तो भी आंसर वी टी एच का वही आएगा। अब ये माइनस क्यों आया, माइनस इसलिए आया, देखो ये दोनों प्लस क्यों है, ये दोनों इसलिए प्लस है क्योंकि यहां से आई टू जो डायरेक्शन में जा रहा है आप भी वही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ए टू बी, देखो ऐसा। लेकिन जब आप यहां से ऊपर जा रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज वाला करंट I three जो है ना वो ऐसा जा रहा है। देखो एंटी क्लॉकवाइज वाला करंट ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज है ना, तो यहां पे I three ऐसा नीचे जा रहा है और आप ऊपर जा रहे हैं, मतलब करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसलिए निगेटिव। ठीक है, करंट जो डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है आप भी वही डायरेक्शन में फ्लो होंगे तो प्लस, करंट जो डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है आप उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, या आप जो डायरेक्शन में जा रहे हैं करंट उसके अपोजिट में आ रहा है तो आपको निगेटिव में लिखना है। ये बात आप ध्यान में रखो। तो हमने आपको ये बता दिए, अगर आपने ये लूप में एंटी क्लॉकवाइज करंट लिए तो आपको ऐसा वी टी एच का इक्वेशन लिखना है, और अगर आपने ये लूप में क्लॉकवाइज करंट का डायरेक्शन लिए तो आपको ये करंट का इक्वेशन लिखना है। फिर आप वैल्यूज पुटअप करना, वैल्यूज पुटअप करने के बाद यहाँ आई टू का वैल्यू जो था वही आएगा, I three का वैल्यू यहाँ पे अब आप लिखते समय पॉजिटिव में लिखे होंगे, क्योंकि जब आप एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करोगे ना तो आपका I three का वैल्यू तो पॉजिटिव में आएगा ना zero point six six six, तो वो आप यहाँ पे लिखोगे और इसको सॉल्व करोगे तो आंसर सेम आएगा, आंसर जो है बिल्कुल सेम आएगा, क्योंकि देखो यहाँ पे निगेटिव के वजह से यहाँ पे माइनस आ गया था और यहाँ पे सब्सट्रैक्शन हो गया था, यहाँ पे भी वही होने वाला है, तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो हमने आपको दोनों तरीके बता दिए, कौन से वे से चलना है वो चॉइस आपकी है। तो यहाँ पे इस तरह से हमने वी टी एच फाइंड आउट कर लिए, यानी पहला स्टेप पूरा हो गया। हमने जैसा कहा था कि थेवेनिन थ्योरम के प्रॉब्लम्स में टोटल थ्री स्टेप्स होती है। पहला step to find the value of V T H, ये हमने कंप्लीट कर लिए across A B, open terminal A B के अक्रॉस हमें वी टी एच फाइंड आउट करना था, ये हमने फाइंड आउट कर लिए thirty seven point three seven two eight volt. अब चलो स्टेप नंबर टू के तरफ चलते हैं। Step number two, calculation of Z T H. Z T H यानी थेवेनिन इक्विवेलेंट इंपीडेंस। अब हमें Z T H find out करना है, तो अगर आपको Z T H find out करना है तो आपको फिर से Z T H अगर आपको फाइंड आउट करना है तो फिर से जहां पे टू ओहम रेजिस्टर था उसको हटाना पड़ेगा, मतलब ये ऐसा ही बनेगा। और ये जो टर्मिनल्स ए बी है, ये ए बी के अक्रॉस आपको अब Z T H निकालना है, लेकिन इसके लिए रूल ये है कि आपको जितने भी एक्टिव सोर्सेस है सभी को डीएक्टिवेट करना पड़ेगा। जितने भी सोर्सेस एक्टिव रहेंगे ना उनको डीएक्टिवेट करना है। अब यहाँ पे सोर्सेस कितने हैं, यहाँ पे तीन सोर्सेस है, पचहत्तर वोल्ट, पैंतालीस वोल्ट और चालीस वोल्ट। ये तीनों के तीनों वोल्टेज सोर्सेस है, तो ये सभी वोल्टेज सोर्सेस को डीएक्टिवेट करो, मतलब ये सभी को रिप्लेस करो बाय शॉर्ट सर्किट। तो ऐसे में हमें एक न्यू सर्किट ड्रॉ करना पड़ेगा, एक न्यू सर्किट हम ड्रॉ करेंगे। वो न्यू सर्किट में ये टर्मिनल ए बी ओपन ही रहेगा, बस हम क्या करेंगे, ये जो सोर्सेस है उनको रिप्लेस करेंगे बाय शॉर्ट सर्किट। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं calculation of Z T H. I hope आपको ये वी टी एच का कैलकुलेशन कैसे हमने पूरा सॉल्व किया है ये सब कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार रिवाइज करके देते हैं हमने क्या किया। सबसे पहले हमने यहाँ टर्मिनल ए बी को ओपन किए जिसके अक्रॉस हमें वी टी एच निकालना है। अब हमें तीन लूप मिले हैं। लूप वन में के वी एल अप्लाई किए, ये इक्वेशन मिला। लूप टू में के वी एल अप्लाई किए तो ये इक्वेशन मिला। उसके बाद हमने दोनों को मैट्रिक्स फॉर्म में पुट किए और मैट्रिक्स फॉर्म में पुट करने के बाद हमने यहाँ पे क्रैमर्स रूल लगाए और यहाँ पे आई टू फाइंड आउट किए डेल्टा टू बाय डेल्टा से, ये आई टू मिला। उसके बाद हमने लूप नंबर थ्री में के वी एल अप्लाई किए, I three मिला। उसके बाद हमने तीनों जो भी करंट्स है आई टू और I three उसका यूज करके वी टी एच का ऐसा इक्वेशन बनाए फ्रॉम the given circuit और फिर हमने कैलकुलेशन किए, वी टी एच मिल गया। स्टेप वन खत्म, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं step number two, calculation of Z T H. तो ये हमने यहाँ लिखा है step two, that is calculation of Z T H. और जैसा हमने कहा था कि Z T H find out करते समय आपको ओपन टर्मिनल ए बी के across Z T H find out करना है, तो ये देखो ओपन टर्मिनल ए बी, ठीक है ना, जहां पे रेजिस्टेंस था टू ओहम उसको हटा के ओपन टर्मिनल ए बी के अक्रॉस हम Z T H find out कर रहे हैं और उसके लिए सभी एक्टिव सोर्सेज को हमें डीएक्टिवेट करना पड़ता है। तो यहाँ पे जितने भी वोल्टेज सोर्सेज थे सभी को हमने रिप्लेस कर दिए बाय शॉर्ट सर्किट, ठीक है। और अब ये सर्किट आपके सामने है। अब यहाँ पे हमें इक्विवेलेंट इंपिडेंस फाइंड आउट करना है या फिर बोल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बोलेंगे तो भी चलता है, क्योंकि यहाँ सभी के सभी रेजिस्टेंसेस है। तो चलो देखते हैं कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन का आप यूज करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इधर का सर्किट और इधर का सर्किट, दोनों सर्किट जो है वो सीरीज में है। कहाँ पे देखो, दोनों सर्किट जो है वो नीचे से सीरीज में है। देखो ये इधर से सीरीज में है, ये देखो दोनों जो है वो इधर से कनेक्टेड है, मतलब दोनों सीरीज में है, मतलब इधर का कॉम्बिनेशन इधर के कॉम्बिनेशन के साथ सीरीज में है। तो इधर में तीन रेजिस्टेंसेस है जो पैरेलल में है और इधर दो रेजिस्टेंसेस है जो पैरेलल में है, ठीक है ना। तो ये तीनों को पैरेलली सॉल्व करो, ये दोनों को पैरेलली सॉल्व करो और फिर दो ये सभी को पैरेलली सॉल्व करके यहाँ पे सीरीज से आ, सीरीज में कनेक्टेड करो, तो फिर आपको एबी के अक्रॉस का इंपिडेंस मिल जाएगा, यानी ही टोटल रेजिस्टेंस मिल जाएगा। तो हम यहां लिख लेंगे जेड टी एच, देखो जेड टी एच यानी total equivalent impedance between A B, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों पैरेलल में है, तो हम यहां लिख लेंगे fifteen is parallel to seventy five is parallel to thirty, ठीक है ना। ये एक पूरा कॉम्बिनेशन है और ये सीरीज में है, ये सीरीज में है इसके साथ, तो ये thirty is parallel to thirty, ठीक है ना। तो चलो ये पूरा पैरेलल को हम सॉल्व करेंगे। तो जैसे fifteen fifteen seventy five thirty को अगर आप पैरेलली सॉल्व करोगे तो यहाँ पे इसका फाइनल आंसर हम सीधा सीधा लिख लेते हैं। तो इसका पैरेलल का आंसर आएगा eight point eight two three, इसका आंसर आएगा eight point eight two three plus इन दोनों का पैरेलल का आंसर आएगा फिफ्टीन, क्योंकि थर्टी थर्टी का हाफ हो जाएगा फिफ्टीन। तो फाइनली हमें जेड टी एच अब मिल गया, तो फिफ्टीन प्लस एट कर लो तो ये हो जाएगा twenty three point eight two three ohm. तो ये हमें क्या मिल गया, जेड टी एच मिल गया, यानी थेवेनिन इक्विवेलेंट इंपिडेंस ये हमने फाइंड आउट कर लिए।
Thevenin equivalent impedance Z T H between A B यानी across A B is twenty three point eight two three, ठीक है। फिलहाल ये जो हमने पैरेलली सॉल्व किए हैं, डायरेक्टली सॉल्व किए हैं, ठीक है। आप आपको हम यहाँ फार्मूला बता देते हैं कि कैसे सॉल्व करना है। जैसे ये दो रेजिस्टेंस से सॉल्व करना है तो इसको सॉल्व करने के लिए R one into R two divided by R one plus R two, ये फार्मूले का यूज करो तो आपको thirty into thirty divide by thirty plus thirty करना है तो फिफ्टीन आएगा। और अगर ये तीनों को पैरेलली सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करना, देखो ये देखो ये तीन है ना पैरेलली, तो अगर ये तीनों को पैरेलली सॉल्व करना है तो देखो यहाँ पे बता रहे हैं इसका फार्मूला ऐसा होता है वन बाय आर टी यानी वन बाय इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। जैसे अगर आप निकाल रहे हैं तीन रेजिस्टेंस पैरेलली सॉल्व करने का formula one by R T is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, ऐसा, ठीक है, ऐसा होता है। और इसका फिर अगर आप आर टी निकालना है तो इसका इन्वर्स करना करने के बाद आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अभी हमने यहाँ डायरेक्टली लिखे, फिर भी अगर आपको लगता है कि हमने यहाँ पे डायरेक्टली नहीं लिखना चाहिए था, सॉल्व करना चाहिए था, चलो हम आपको इसको यहाँ पे एक स्टेप बस हमें लगेंगी लिखने में, आपको लिख के दे ही देते हैं ताकि आपको ये पूरी तरह से समझ में आए कि हमने लिखे कैसे ये। चलो उसका कैलकुलेशन भी यहाँ लिख लेते हैं, डायरेक्टली लिखते थे, ठीक है। फार्मूला तो बता दिए हमने आपको, देखो डायरेक्टली लिखते हैं। जैसे ये one by R one, one by R two, one by R three, वो ये यहाँ लगाओ, मतलब one by fifteen plus one by seventy five plus one by thirty यहाँ पे लगाओ, ठीक है, ऐसे। और इनको इसके सामने ऊपर लिख लो इनवर्स, ठीक है ना, क्योंकि वन बाय वन बाय करके यहाँ पे वन बाय आर टी है ना, इसका रेसिप्रोकल करना पड़ता है, तो ये इसका ये करने का फिर ये आंसर आएगा eight point eight two three plus ये थर्टी, यहाँ पे थर्टी थर्टी में आप ये फार्मूला लगाओ। अगर आपने ये फार्मूला नहीं लगाया, इसके थ्रू भी सॉल्व किए तो भी चलता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। One by thirty plus one by thirty का इनवर्स ऐसा किए तो भी चलता है। ये देखो, अब इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, ठीक है। अब तो समझ गए, ओके। हमने आपको दोनों तरीके दोनों तरीके बता दिए कि कैसे सॉल्व करना। अब आपको कॉलेज में या आपके एग्जाम में कैसे सॉल्व करना है वो आप प्रैक्टिस करो और उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करो। दो रेजिस्टेंसेस पैरेलल में है तो ये फार्मूला होता है, दो से ज्यादा रेजिस्टेंसेस पैरेलल में है तो ये फार्मूले से इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मिलता है। वैसे ये फार्मूला दो रेजिस्टेंसेस के लिए भी है, तीन के लिए भी है, चार के लिए भी है, जितने चाहे उतने रेजिस्टेंसेस पैरेलली सॉल्व करने के लिए ये फार्मूला है। लेकिन सिर्फ अगर दो को सॉल्व करना है तो ये फार्मूला है, दो से ज्यादा के लिए ये फार्मूला नहीं लगता, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये स्टेप नंबर टू भी यहाँ पे कंप्लीट कर लिए। स्टेप नंबर टू में हमें Z T H find out करना था, कैलकुलेशन ऑफ Z T H। ये हमने Z T H यानी equivalent resistance between equivalent impedance between A B find out कर लिए twenty three point eight two three ohm.
तो स्टार्टिंग में हमने आपको तीन स्टेप्स बताए थे थेवेनिन थ्योरम के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। पहला स्टेप वी टी एच, वो इसके पहले हमने सॉल्व किए थे। देखो वी टी एच का आंसर हमने यहाँ लिख के रखा है। सेकंड स्टेप ज़ेड टी एच, वो ये हमने सॉल्व किए। और अब थर्ड स्टेप थर्ड स्टेप होता है थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट। तो चलो ड्रॉ करते हैं थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट, और उसके लिए आपको यही वी टी एच और ज़ेड टी एच का यूज करना है। तो हम यहाँ लिख लेंगे step three Thevenin equivalent circuit. तो थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट आपको जो ड्रॉ करना है वो कैसे ड्रॉ करना है जरा समझ लो। उसके लिए आपको बस वी टी एच और ज़ेड टी एच जो आपने फाइंड आउट किए वो आपको यहाँ सीरीज में कनेक्ट करना है। ये देखो यहाँ पे हम कनेक्ट करके बता रहे हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे लगा दो वी टी एच, ये वी टी एच है, यहाँ है ज़ेड टी एच, ये ज़ेड टी एच है, और यहाँ पे टर्मिनल ए बी लगा दो, ठीक है। और अब ये टर्मिनल ए बी के अक्रॉस आप वो रेजिस्टेंस लगा दो जो अभी तक आपने एलिमिनेट किए थे, निकाल दिए थे, वो क्या था, टू ओहम। ये टू ओहम का रेजिस्टेंस अब ये ए बी के अक्रॉस लगाओ। ये देखो ए बी के अक्रॉस हमें टू ओहम लगा दिए। जो रेजिस्टेंस में से फ्लो होने वाला करंट हमने फाइंड आउट करना था वो रेजिस्टेंस अब हमने यहाँ लगा दिए। अब इसमें से फ्लो होने वाला करंट हमें मिल जाएगा। और अब इसमें से फ्लो होने वाला करंट हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। इसमें से फ्लो होने वाला करंट जो है वो हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे और इसको हम कहेंगे I L यानी लोड करंट, क्योंकि ये जो है ये है as a load resistance. Load resistance बोलो या आ, लोड इंपिडेंस बोलो, अभी ये फिलहाल रेजिस्टेंस है तो इसलिए हम रेजिस्टेंस के फॉर्म में बोलेंगे। अगर यहाँ पे इंडक्टेंस कैपेसिटेंस के फॉर्म में अगर कुछ होता तो हमने यहाँ पे लोड इंपिडेंस ऐसा बोले रहते, ठीक है ना। तो ये ज़ेड टी एच और ये आ, एक काम करते हैं, इसको ज़ेड एल बोल देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ज़ेड टी एच और ज़ेड एल, क्योंकि Z का कॉम्बिनेशन चल रहा है तो हम Z के फॉर्म में ही लिखेंगे। तो इसको ज़ेड एल बोलो या आर एल बोलो, ये देखो, और इसको ज़ेड टी एच बोलो या आर टी एच बोलो, एक ही है, एक ही बात है। ज़ेड टी एच बोलो या आर टी एच बोलो, ज़ेड टी एच यानी Thevenin equivalent impedance and R T H यानी थेवेनिन इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, ठीक है। दोनों फॉर्म में बोल सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हमने जो पूरा ड्रॉ किए हैं ये है थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट। और अब यहाँ पे हमें I L यानी लोड करंट फाइंड आउट करना है। ये लोड हमने कनेक्ट कर लिए, ये बैटरी या फिर बोलो ये वोल्टेज सोर्स है ना, ये इंपिडेंस या फिर बोलो आर टी एच, ओके। और यहाँ पे हमने लगा दिए लोड रेजिस्टेंस या फिर बोलो लोड इंपिडेंस, और इसमें से फ्लो होने वाला करंट I L यानी लोड करंट। सो अब हम यहाँ लिख लेंगे therefore load current I L find out करने का फार्मूला। तो फार्मूला ऐसा है V T H by Z T H plus Z L, ये फार्मूला है, ठीक है ना, Z के फॉर्म में अगर बोले तो, या फिर इसको आप आप ऐसा भी लिख सकते हैं V T H by R T H by R L, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आर के फॉर्म में बोलना है तो ऐसा बोलो, Z के फॉर्म में बोलना है तो ऐसा बोलो, ठीक है ना। तो हम V T H V T H हमने फाइंड आउट किए हैं thirty seven point three seven two eight, ठीक है ना, divided by Z T H plus Z L, Z T H है या फिर बोलो आर टी एच है twenty three point eight two three और आर एल या फिर जेड एल है टू, ठीक है। बस ये कॉम्बिनेशन को सॉल्व करो तो हमें करंट I मिल जाएगा थ्रू टू ओहम का रेजिस्टेंस। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे thirty seven point three seven two eight divided by twenty five point eight two three. तो ये आंसर आ चुका है one point four four seven, one point four four seven ampere. तो फाइनली क्वेश्चन में जो करंट फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो ये करंट हमने फाइंड आउट कर लिया है। क्वेश्चन में कहा था find the current flowing through two ohm resistor by using the Thevenin theorem. Thevenin theorem से हमें सॉल्व करना था और टू ओहम रेजिस्टेंस में से फ्लो होने वाला करंट फाइंड आउट करना था, तो ये हमने फाइंड आउट कर लिए। टू ओहम में से फ्लो होने वाला करंट है one point four four seven ampere ये, और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। I hope आपको ये पूरा प्रॉब्लम कैसे हमने सॉल्व किया, कैसे पूरे स्टेप्स का यूज किया, सब कुछ आपको समझ में आया होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट होता है last step. Number of students क्या करते हैं कि पहली दो स्टेप्स प्रॉपरली सॉल्व कर लेते हैं, आखिरी स्टेप में कुछ ना कुछ गलती करते हैं, उनसे प्रॉपर सर्किट ड्रॉ नहीं होता, जबकि ये सर्किट ड्रॉ करना सबसे आसान काम है। बस ये दोनों को सीरीज में लग, लगाना है, आर एल या फिर जेड एल को यहाँ लग, लगा देना है ए बी के अक्रॉस, और उसमें से फ्लो होने वाला करंट हम बस हमें फाइंड आउट करना है बाय यूजिंग this formula, और प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट। तो ये प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर से सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ऐसे प्रॉब्लम्स की अगर आपको प्रैक्टिस है तो आप एग्जाम में कोई भी डिफिकल्ट प्रॉब्लम क्यों ना हो आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। तो ये था थेवेनिन थ्योरम, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर टेन। इसके पहले के नाइन प्रॉब्लम्स वो भी आप स्टडी कर लीजिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.